बुडियो, तूने मेरे जीना हरां कर रख है, सारा दिन तेरी खस-खस, तेरी बिमारी एक, तेरी दुगाईयों का खर्चा, बट्टा बैठ गया है मेरे घर का तो, अब तो एक काम कर, जल्दी से खड़ी हो, और वो सामने मेरे ना भाई खड़ा है, बाई लेके, और उसके सा मा, ओ मा, जरा पानी लेके आना तो, बोज़ोर की प्यास लगी है आप आगई जी, आज आप कुछ जल्दी ही आगए खेट से, क्या बात है जनाब अरे घुलाबो, मेरे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा था, इसलिए मैं जल्दी कर आगया क्या बत है, मा दिखाईनी दे रही, कहा गई भी है तुम्हारी माता जी गई है वृदाश्रम देखने, मेरे भाई के साथ मा वृदाश्रम देखने गई है, क्यों? मैंने भीज़े जी उन्हें, कल से वो वही पर रहेंगी मैंने उन्हें कहा कि आप खुद जाके वृदाश्रम देखाई है अगर आपको पसंद आये तो ठीक है वरना दूसरा देख लेंगे आरे गुलाबो तुम्हारा दिमाग खराब हो गया गया मेरी मा और रिदा श्रम में रहेगी क्या चिला क्यों रहो और ना नीची आवाज में बात करो तुम्हें पता है ना कि मुझे उची आवाज बिल्कुल भी पसंद नी है और नहीं तुम्हारी मा के बात तो तुम्हारी इस छोटे से खेत की काम में हमारा घर का खर्चा तो चलता नी और उपर से तुम्हारी वो जो गुड़ी हमाया ना उसकी दवाई का खर्चा और बढ़ गया है कहां से लेक्या होगी गुलाबो तुम्हें पता है ना मैं मेरी मा के बगेर नहीं रह सकता और मेरी मा भी मेरे बगेर नहीं रह सकती अब आदट डाल लो जी ये तुम्हारे लिए भी ठीक रहेगा और तुम्हारी मा के लिए भी और हाँ अब जाके ना मोनो को टुशन से ले आओ काफी देर होगी है क्योंकि मुझे ब्यूटी पार्लर जाना है आज मुझे ना मेरी सहीलियो के साथ शाम को पार्टी में जाना है अरे मेरा मूग क्या देख रहे हो बहरे हो गयो सुना ही नहीं देरा जाओ मोनो को ले के आओ टुशन से एक किलास पानी ला दीजे प्लीज बहुत जोर की प्यास लगी है आप मोनो को टुशन से ले आए क्या कहीं दिखाई नहीं दे रहा भार खेलने गया है क्या नहीं मैं उसे छोड़ आया हूं छोड़ आई कहां छोड़ आई जी अनाथाश्रम में छोड़ आया अनाथाश्रम या आप क्या बोल रहे हो मैं सही बोल रहा हूं और तो मुझे चिला के बात मत कर मुझे भी उंची आवाज सुनना पसंद नहीं है मैं सच कह रहा हूं मोनो को मैं अनाथाश्रम छोड़ आया हूं मैं आपके हाथ चोड़ती हूँ जी मेरे बेटे मॉनू को आप ले आईए बापिस वहाँ से मैं उसके बिना नहीं रह सकती क्या का तो मॉनू के बिना रह नहीं सकती कभी तुने सोचा है मैं मेरी माँ के बिना कैसे रह पाऊंगा जब बात तेरे बेटे की आई तो रोने लगी और मेरी माँ के बारे में ये नहीं सोचा कि वो अपने बेटे के बिना कैसे रह पाईगी मैं आपके पैर पकड़ती हूँ जी मुझे भाफ करती जी मुझे से बहुत बड़ी गलती होगी जो मैंने एक माँ को उसके बेटे से अलग कर दीजिया प्लीज आप उनको वापिस ले आईए जी मुझे माफ कर दीजिये मा भी मांगनी है तो तू उस मां से मांग जिसके जिगर के टुकड़े को तूने उससे अलग कर दिया तो उस बेटे को छीर नहीं थी उससे अरे तुझे तो उसकी सेवा करनी चाहिए थी और तूसे अनाजा सरम चोड़ाई और सुन मैं इता निर्दे ही नहीं हूँ जो एक बेटे को उसकी मां से जुदा कर दूँ जा ले आ मोनू को काकी के घर बेठा है मुझे माफ कर दो जी मुझे अपनी गलती का हसास हो गया लेकिन सबसे पहले हैं ना हम दोने विर्दा आश्रम चलते है मैं माता जी से पैर पकड़ के माफ ही मागूगी और हम दोने मिल खेना उन्हें इस कर में वापिस ले के आएंगे जी चले चलो माही मन्दिल माही पूजा मा से बढ़के कोई न दो जा मेरी प्यारी बेहनों मैं आप सबसे हाथ जोड़कर यहीं प्रात्मा करती हूं कि आप अपने सास को सास नहीं बलकि मा समझे और जो गलती इस वीडियो में मैंने की है वो गलतिया भूल कर भी ना करें अगर आपको मारा वीडियो पूसल दे तो लाइफ कीज़ेगा कमेंट कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा और हाँ चैनल को सबस्क्राइब करना कभी मुझ भूलीगा जो चोटी सी बैल होती है उसे जरूर्द बाद जीज़ेगा धन्यवाद